इस विडियो में दी हुई जानकारी इन्टरनिट से ली गई हैं। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरुर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देख कर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी डाइबेटीज के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंधित है यह दो दवाओं का एक combination है जिसका उप्योग वयसकों में type 2 diabetes के इलाज के लिए किया जाता है यह diabetes के लोगों में blood sugar के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है डाइबेंड मैक साथ tablet air को खाने के साथ लेना चाहिए अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार की यह आपके खून में sugar के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है अगर आप अच्छा महसूस कर रही है यह आपके blood sugar का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें अगर आप अपने डॉक्टर से परामर्ष किये बिना इसे लेना बंद करेंगे तो आपका blood sugar लेवल बढ़ सकता है और आपको किड्नी को नुकसान, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का जोखिम हो सकता है याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए आपकी जीवन शेली डाइबेटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है डाइबेंड मैक्स साथ टेबलेटी यार का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट ब्लड ग्लुकोस तर में गिरावत, यानि की हाइपोगलाइसेमिया है सुनिश्चित करें कि आप लो ब्लड ग्लुकोस लेवल के लक्षनों जैसे कि पसीना आना, चक्कर आना, सिर्दर्द और कपकंपी को पहचानते हैं और आपको पता है कि इससे कैसे निपटना है इसकी रोक्थाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लुकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोथ जैसे कि शुगर वाले खादे पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए अगर आपको कभी हिरदे रोक था तो अपने डॉक्टर को बताएं ये उप्यूक नहीं हो सकता है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए आपके ब्लड शुकर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट और लिवर फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद